बड़ी सीट रही है भाटे जनता पार्टी के लिए ऐसे में उन्हें वहां से उतारा गया है तो देखना यह है कि आप किस तरीके से हेमा मालनी हमारे साथ में जो मत्हुरा से एक बार फिर से उमीदवार बनाई गई है मौजुदा सांसत भी हमां से जुड़ गई है हेमा जी क हैं हमारे वरिश स्योगी वह आप से कुछ पूछना जाते हैं हेमा जी मत्हुरा बड़ी मुश्किल सीट माने जाती थी आप दो बार लगातार वहां जीच चुकी है यह माजी का चमतकार है कि बीजेपी का हमारे सारे कार्य करता है इतना काम करते हैं मोधी जी का दिया हमा जी कि कॉरिडूर बने हुएं महाकार का कॉरिडूर बना अहुआ kitaтив का मतूरा में कब आप मतूरा के लोगों को ऐसा दर्शन देंगी ताखिंव भी दुनिया भर से आनम मातूरा है मतूरा में सुंधार में तो दुनिया भर के लोगमिशने होग इतने आ रहें कि उधर ह इसके इलावा अभी तॉरीडर भी बनेगा तो और भी कितने लोग होंगे उसके हिसाब से हमें कितना इंफ्रास्ट्रक्चर बना के देना पड़ेगा वह सारा काम करेंगे हम मात्रर आप मतुरा वासी हो गई है और आपको वहां से निकलने देते हैं आपके तो यह मालुक कि वह मालूम ने मुझे मेरा क्षेत्र से मेरा मतलब है अभी मेरा क्षेत्र का काम होने के बाद कहीं बुलाएंगे तर डेफिनेटली जाएंगे हमारे पार्ट के लिए बहुत-बहुत बधाई भी आपको और देखना ये क्याने वाले चुना में क्या नतीजा रहता लेकिन र तो रवी किशन को गोरकपुर से एक बार फिर से मौका दिया गया है हेमा मालनी को भी आपने सुना मत्वरा से एक बार फिरस पर उन पर बीजेपी ने दाव खेला है और पिछला भी चुनाव वो जीती बहुत-बड़े मार्जिन के साथ जीती और फिर से उन्हें यहां पर का काशी की धर्ती से तीसरी बार चुनाव लड़ने का एलान हुआ काशी में जगह जगह मिठाईयां बट रही है उस्सा में है जोन के समर्तक है का हो गुरू इतना उस्सा का है और तीसरी बार कोई आदमी लड़ा तो कि कुछ बुराई भी भला तो अच्छाई-च्छाई कि गिनावत हुआ का है इतना हो जोस में हो आपको लड़कियों चौप लेवाई में जब सरकार इतना हमारे लगकर लड़कियों के लिए तना फैसिलेटी दिया तो नहीं को न सपोर्ट करेंगा और किसको सपोर्ट करेंगी तो तीसरी बार का लग रहा है कि दिका पिछली उपेनारियों आपके पास में गोरगपूर से एक बार फिर से बीजेपी के उंबीद्वार रवी किशन बनाएंगे हमारे साथ में जुड़ गए हैं रवी जी बधाई कैसा लग रहा है बोटपूरी में एक बार शुरुवात कीज़े करेंगे रवी किशन का रुख हम कोशिश कर रहें कि उनसे संपर्ट साथ पाएं और ये हम तस्वीरे आपको बनारस की दिखा रहे हैं बनारस की जंता किस तरीके से खुश हो रही है और वाह के कारेकरता बीजेपी की किस तरीके से खुश हो रहे हैं आप देख सकते हैं बीजेपी ने 197 अपने उम्मीदवार मैदान में उतार दिये हैं, जिसमें से कई पुराने चेहरे रिपीट किये गए, सबसे चौका देने वाले उम्मीदवार हमने दिली में देखे, प्रवेश वर्मा जो पश्मी दिली के सीट पर बड़े मार्जिन से 2019 में जीतते हैं, लेक लेकिन पुराने चेहरे रिपीट किये गए, लेकिन पुराने चेहरों पर दाव खेला जिन्हों ने काम किया, हर राजिय में पूरी की पूरी लिस्ट है, प्रदान मंत्री का नाम सबसे उपर है, दूसरी नाम पर अगर अर्णवान निको बार दे विश्रू पद्रे, ये अगर तो, अजे मिश्रा टेनी के नाम को लेके क्या कहें गया, अजे मिश्रा टेनी को लेकर काफी विवाद था, लेकिन मुझे लगता है, एक बार फिर विनेबिलिडी क्रेटेरिया, जो जीत सकता है, उस पर दाव लगाया है, पार्टी आला कामान ने, और आला कामान को बाइपोल में मौका मिला था, और आजमगड में वो जीत कराया था, अगर उनकी नाक के नीचे जीत करा रहा है, यादव परिवार के, अखिनेश यादव के, तो यह बहुर बड़ी उपलब्दी थी, और यही उपलब्दी है, जो उनको इस वार फिर तुनाओ लड़वा उपेंद्र का रुक कर लेते हैं, बनारस से हमारे साथ में जुड़े हुएं, उपेंद्र बड़ी मिठाई खिलाई जा रही है, बड़ी खुशी है लोगों में, कि फिर से नरेंद्र मोदी वहीं से चुनाव लड़ रहा है बिल्कुत देखे, ये उस साथ देखते ही बन रहा है, आतिस बाजी भी देखिया आ गई है यहां पर, तो लगातार मिठाई बट रही है, आतिस बाजी हो रही हो, क्यो हो रही है, ये भी हम दिखाएंगे, तस्वीर कैमेरा पर संद दिखाएं, बात हम इनके दिलों की सुन लोगा लो अग्यां मत बढ़िया अरे तुफान मजी इसे आवाज देतों ही दिखत बना अंगा अगलान के बाद यहां इस बाजी हो रही है, तो क्यों लग रहा है आपको किस बार और भी जो आकड़ा है, वह बढ़ेका, अरे या नसा हो, मोदी जी का पुरा बीसु के नस पूरे बनारस के हर घर घर में नसा है और सब लोगे दोगे लगाइं का लिपीना प्रणा होई कैसरीया हुई इताप के सद्रीया चारों तरफ के सद्रीया आप दिने आप इमानत ना हुआ इनौ किया वादी प्रभू का शिर्वाद प्रभू राम का शिर्वाद बाबा बहुने समाजवाद पार्टी कॉंग्रेस एक है मुश्किल पएदा होगी बहुत मुश्किल पैदा होगी इस बहुत मुश्किल पैदा हो जब भी नहीं कर पाएंगा सब चोर हैं मिठाया खिलाई गाना बजाई यह है आप देख रहे हैं बनारस की अलर्ड मस्ती है जो आपको दिखाई दे रही है जब नरेंद्र मोदी को फिर से वहां उमीद्वार बनाए गया है हमारी सायोगी फ्रियंका ने बातशीत की है बासुरी स से पूर्वा केंड्रिय मंत्री और स्वर्गेश शुष्मा स्वराज जी की बेटी नई दिली से टिकेट मिला सुन यह बनी है बासुरी स्वराज जो फिलहाल ग्रीट यहाँ पर तमाम लोगों को कर रही है बहुत-बहुत मुबारक बात आपको देखें तमाम लोग आ रहे बासुरी स्वराज जो है अब नई दिली लोकसभा से चुनाओ लडने वाली है बासुरी जी एक रियक्शन जरूर लेना चाहेंगे जब ख़बर मिली आप कहां थी और पहला रियक्शन क्या था कि नई दिली से लोकसभा पहला रियक्शन बहुत-जादा कृतग्य महसूस क प्रभार की विरेंदर जी के एक एक कारव करता की। मैं खृतक यह हूँ, आभार व्यक्त करती हूँ कि मुझे इस योग के समझ कर ये अवसर दिया और मैं आपको बता रही हूँ, ये टिकेट मेरी नहीं है, ये नई दिल्ली संसिद्य शेत्र में भारतिय जनता पार्टी के प्रतेक कारकरता की है, आपको ये टिकेट जो है पहल मिनाक्षी जी थी, आप इस बार दो लोग सबा प्रतियाशी रहने वाले हैं और आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस के गटबंदिन में महीला सीट देखने को मिली नहीं है, जी बिलकुल, क्योंकि आप जानते हैं कि झालो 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